Hello, a very warm welcome to all the students of India. Myself Rupak sir. आज से मैं ऑफिशियल CLASS 11 की Commerce की क्लासेस का वीडियो चैनल शुरू कर रहा हूँ। आशा करता हूँ इस जर्नी में आप सभी बच्चे जो 11 में Commerce ले रहे हैं वो हमारा साथ देंगे और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको Commerce का पूरा नॉलेज आपको दूँ। अकाउंट्स, इको, बीएसटी ये क्या होते हैं, एक दूसरे से अलग कैसे होते हैं, Commerce क्या है, Commerce का स्कोप क्या है, Commerce सब्जेक्ट लेके हम करियर में क्या कर सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें हम आपको बताएँगे। I will tell you to live commerce. मतलब Commerce आपके लिए एक सिर्फ एकेडमिक्स नहीं होगा, बल्कि मैं Commerce को आपका लाइफस्टाइल बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। सो, हर दिन मैं वीडियोस डालूँगा आपके लिए और इसमें मैं आपको सारी चीजें, सारे टॉपिक्स, सारे सब्जेक्ट्स Commerce से जो कोर सब्जेक्ट्स हैं वो मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज आपका पहला क्लास है, इसमें मैं आपको सब्जेक्ट नहीं पढ़ाऊँगा, इसमें आपको Commerce का स्कोप बताऊँगा कि ये है क्या। जैसे आप देख सकते हैं मैंने बोर्ड में लिखा हुआ है accounts, economics and business studies. ये Commerce का कोर है, जो कोर सब्जेक्ट है, जो मेन सब्जेक्ट है वो ये तीन है। अब ये होते क्या है हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले Commerce क्या है? Commerce वो सिस्टम है जो दुनिया को चला रहा है। Commerce का दूसरा मतलब है money. Money is ruling the world. आज एक डॉक्टर हैं, वो अपने पेशेंट से फीस ले रहे हैं। एक फुटबॉलर है जो अपने क्लब से करोड़ों डॉलर कमा रहे हैं। एक साइंटिस्ट है जो लैब में रिसर्च करके नए नए प्रोडक्ट्स बना रहा है। इन सारी चीजों में कहीं ना कहीं बैकड्रॉप में मनी है। एक फुटबॉलर पैसे के लिए खेल रहा है, प्रोफेशन है उसका मनी। एक डॉक्टर अच्छा इलाज कर रहा है, ट्रीटमेंट कर रहा है, उसको फीस चाहिए। एक इनोवेशन रिसर्च के लिए भी पैसे चाहिए। तो इस पूरी दुनिया को अगर कोई चला रहा है, that is money, and money means commerce. कोई भी चीज हो मनी के बिना, बिजनेस में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, कोई बिजनेस आपको शुरू करना है, यू नीड मनी। पॉलिटिक्स में अगर आप इलेक्शन लड़ना है तो कैंपेनिंग में आपको चाहिए मनी। एवरीथिंग, बिकॉज मनी, वो जो कहते हैं ना कि मनी खुशियाँ नहीं खरीद सकता, ये सब फालतू बात है। मनी आपकी बेसिक नीड्स को पूरी करता है। मनी के बिना ना हम अच्छे स्कूलों में पढ़ सकते हैं, ना हम कहीं अच्छे जगह में घूमने जा सकते हैं, ना हम हमारी लाइफस्टाइल को बढ़िया कर सकते हैं। हर चीज में बैकड्रॉप में जो मेन चीज है that is money. And commerce का दूसरा मतलब ही है, दूसरा नाम ही है मनी। सो Commerce इस पूरी दुनिया को रन कर रहा है, द मनी सिस्टम Commerce. अब इसमें देखिए अकाउंट्स, Economics और बीएसटी। अकाउंट्स क्या है? अकाउंट्स जो बेसिक और सबसे मेन सब्जेक्ट है, इसका मतलब होता है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन एंड रूल्स। जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, सॉरी, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं, आज हमने सुबह सुबह उठ के मार्केट से चीनी खरीदा, उसके बाद मार्केट से सब्जी खरीदे, किसी थिएटर ने टिकट्स बेच के पैसे कमाए, स्कूल की फीस जमा हुई, जहां जहां पैसे आ रहे हैं दैट इज अकाउंट्स। अब देखिए फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस एंड रूल्स, जहां जहां पैसे आ रहे हैं उसकी जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो किस रूल्स में रिकॉर्ड हो रहा है कि डेबिट कहां होगा, क्रेडिट कहां होगा। एक छोटा सा एग्जांपल लेके चलते हैं, फनी लैंग्वेज में आपको समझ में आएगा, मजा आएगा। Let's take it out. Debit and credit, एक सिंपल सा रूल है, आप देखिए डेबिट एंड क्रेडिट, इन शब्दों से आपको प्यार हो जाएगा। You will fall in love with both these words and these words will be with you forever until you leave commerce. जब तक आप Commerce पढ़ेंगे ये वर्ड्स आपके साथ रहेंगे, डेबिट एंड क्रेडिट। अकाउंट्स का एक बेसिक रूल है, जानते हैं, debit what comes in, credit what goes out. फिर से रिपीट कर दूं, डेबिट व्हाट कम्स इन और credit what goes out. It is the basic rule of accounts. अब मान लेते हैं कि शादी हुई, ठीक है, सपोज मान लेते हैं, मैं तो अभी अनमैरिड हूं, सिंगल हूं, लेकिन मान लेते हैं मैंने अभी शादी की। जब मैं शादी करूंगा तो जो दुल्हन होगी, जो ब्राइड होगी, वो मेरे घर आएगी, तो मैं क्या हो जाऊंगा, debit. Why? Because the bride has come into my house. तो जो मेरा घर है वो हो जाएगा डेबिट, और जो लड़की का मायका है, जो उसका फादर इन, उसकी फैमिली का साइड है, वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट, बिकॉज अपने घर से, अपने मायके से जो लड़की है वो चल के बाहर आ गई। एक और एग्जांपल लेते हैं, हमने अपने घर के लिए एसी खरीदा, एसी घर के अंदर आएगा और जो पैसा है वो हमारे जेब से, हमारे घर से बाहर जाएगा। तो debit what comes in, credit what goes out. तो शादी करने पे जो मेरा घर है वो डेबिट हो जाएगा, दुल्हन मेरे घर आएगी, और मेरी दुल्हन का जो मायका है उनके घर से वो बाहर चली जाएगी, तो वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट। तो आई होप आपको यह समझ में आया और आपको मजा आया हो। तो ये अकाउंट्स में हम पढ़ेंगे कहां से पैसे आ रहे हैं, कितने पैसे आ रहे हैं, उसके रूल्स क्या हैं, कैसे रिकॉर्ड होगा, everything will come in accounts. इसके बाद इको, स्केरसिटी ऑफ रिसोर्सेज। अब ये इको क्या है? स्केरसिटी, रिसोर्सेज की कमी। अगर मैं Economics का काम नाम दूं कम में बम, मतलब कम पैसे में, कम रिसोर्स में आप अपनी जरूरत कैसे पूरी करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, Economics। एक एग्जांपल लेते हैं, मुझे किसी ने फिफ्टी थाउजेंड रुपीस दिया और कहा कि रूपक आप जाइए और दिल्ली दो दिन के लिए घूम कर आइए। अब मैं Business class में जाऊंगा, प्लेन में जाऊंगा या एसी फर्स्ट क्लास में ट्रेन में जाऊंगा, फाइव स्टार होटल में रुकूंगा, खाना खाऊंगा, एंजॉय करूंगा, घूमूंगा, क्योंकि मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं है। This is not economics. Economics कब आएगा? अगर मुझे सिर्फ 5000 या 3000 दिया गया और मुझे कहा दिल्ली घूम के आइए, that will now economics come into play. कैसे? मैं जनरल बोगी में या स्लीपर बोगी में जाऊंगा दिल्ली, वहां किसी लॉज में रुकूंगा, सस्ता खाना खाऊंगा और अपना काम निपटा के आऊंगा। This is economics कि कैसे आप अपने कम रिसोर्सेज से आप अपनी जरूरत पूरी करती हो, करते हो सॉरी। आज दुनिया में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस इकोनॉमिस्ट को दिया जा रहा है, because हम सभी देख रहे हैं जमीन कम होती जा रही है, नौकरियां कम है, लोग इतने ज्यादा हैं, है ना। और इन कम होते रिसोर्सेज से इकोनॉमिस्ट ये सोचते हैं कैसे हम दुनिया को ज्यादा से ज्यादा सेटिस्फाई करें। और आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा इकोनॉमिस्ट किसे कहा गया है? हाउसवाइफ को। कैसे? एक मिडिल क्लास फैमिली में इनकम लिमिटेड होती है, उस लिमिटेड इनकम में स्कूल की फीस, ट्यूशन की फीस, घर का राशन, ये सारी खर्चे जो हाउसवाइफ है वो पूरा करती है और कुछ पैसे बचा भी लेती है। That is known as economics कि कैसे आप अपने कम रिसोर्स में अपने आप को ज्यादा से ज्यादा सेटिस्फाई करें। इसके बाद आता है Business स्टडीज, मार्केटिंग। मतलब you can sell a comb to a bald person. देखिए अभी मेरे सर पे बाल नहीं है, मैंने अपना हेड शेव किया हुआ है। ये कंघी आप मुझे बेचिए, कैसे बेचेंगे? इस कंघी का तो मुझे काम ही नहीं है क्योंकि मेरे बाल अभी सर पे है नहीं, बाद में आ जाएंगे। मैं परमानेंटली बॉल्ड नहीं हूं, लेकिन अभी फिलहाल मुझे इस कंघी की जरूरत नहीं है। तो मुझसे इस कंघी को बेचने कहा जाएगा तो कैसे कोई बेचेगा? लेकिन अगर इसमें मैं बीएसटी मार्केटिंग का यूज करूं तो कहा जाएगा कि इस कंघी को, मान लीजिए शॉपकीपर ने कहा यह कंघी एंटी एजिंग है, इस कंघी को अगर आप लगाते हैं अपने स्कैल्प पे तो फिर आप जो हैं अपने आप को एंटी एजिंग कर सकते हैं। मतलब अभी मैं थर्टी का हूं, अब मैं इसको अपने स्कैल्प में लगा रहा हूं और मुझे पता चल रहा है कि इस कंघी से मेरी उम्र थम जाएगी, मैं ज्यादा से जल्दी, जल्दी से जल्दी बूढ़ा नहीं होऊंगा। और हर किसी को बूढ़ा होने से डर लगता है, तो ये कंघी अगर पांच सौ रुपए का भी होगा मैं इसको खरीद लूंगा। This is known as BST marketing. You can sell comb to a bald person. आप आदमी को वो चीज भी बेच दोगे जिसकी उसे जरूरत नहीं है। एक और एग्जांपल लेते हैं। मार्केटिंग इतना पावरफुल है, आप सोचिए, हम इंडियंस बहुत ज्यादा रिलीजियस होते हैं, हर शुभ काम में मीठा खाना पसंद करते हैं। डेयरी मिल्क ने कितनी चालाकी से, कितने बढ़िया तरीके से अपने मार्केटिंग कैंपेन को लॉन्च किया और टैगलाइन दे दिया, कुछ मीठा हो जाए। और आज रक्षाबंधन में जितनी मिठाइयां नहीं सेल होती, उससे ज्यादा डेयरी मिल्क सिल्क सेल, सेल होता है। क्यों? कुछ मीठा हो जाए। आज जब आप मार्केट में कहीं जाते हैं, अपनी मम्मी बोले, बेटा जाओ सरफ लेके आओ, कपड़े धोने का साबुन, उनमें तो मम्मी को कहना चाहिए ना कि बेटा जाओ डिटर्जेंट लेके आओ, पर मम्मियां क्या कहती हैं कि जाओ बेटा सरफ लेके आओ। मतलब सर्फ लोगों के दिमाग में, लोगों के माउथ में आ गया। This is the power of marketing. Dettol, जब लोगों को चोट लगती है बोलना चाहिए एंटीसेप्टिक लेके आइए, लेकिन लोग कहते हैं Dettol. This is the power of marketing. So BST का मतलब होता है मार्केटिंग। आप लोगों को इतना कन्विंस कर दो कि लोग आपके प्रोडक्ट को खरीदने के लिए कन्विंस हो जाए। This is known as BST. इसी तरह की फनी क्लासेस लेते हुए एक और एग्जांपल ले लेते हैं, उसके बाद मैं एंड करूंगा। फेयर एंड लवली, हम इंडियंस को गोरे रंग को लेके बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। तो सोचिए, लोगों को पता है कि फेयर एंड लवली लगा के आप गोरे नहीं होंगे, लेकिन उसका मार्केटिंग देखिए कि आप क्रीम लगाएंगे तो आपको नौकरी मिल जाएगी, आप क्रीम लगाएंगे लोग आपकी तारीफ करेंगे। ले उस एडवर्टाइजिंग के दम पे एक ऐसा प्रोडक्ट जो किसी यूज का नहीं है, वो प्रोडक्ट ने भी करोड़ों अरबों डॉलर का सेल्स किया। This is the power of marketing. इसमें एक और चीज जोड़ना चाहूंगा मैं, इमेज। आप सोचिए, सलमान खान आज भी एक बैचलर है, थम्स अप का एड वो करता है, आज कुछ तूफानी करते हैं। एक शादीशुदा आदमी से पूछिए, वो कुछ तूफानी नहीं करेगा, वो तो खुद तूफान को झेल रहा है शादी करने के बाद। शादी से पहले जो लाइफ होती है वो बड़ी तूफानी होती है, इसलिए मैंने भी अभी तक शादी नहीं की कि भाई लाइफ है, एंजॉय कर रहे हैं, घूम रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, तो थम्स अप उसके इमेज को सूट करता है, कुछ तूफानी करते हैं। वहीं जब होम डेकोर का एड आता है, जब घर के कुछ फर्नीचर का एड आता है, उसमें शाहरुख खान को लिया जाता है। इतना बड़ा स्टार, अभी भी उसका डिवोर्स नहीं हुआ और उसकी फैमिली लाइफ बहुत अच्छी चल रही है। तो एक फैमिली इमेज है। तो होम डेकोर के एडवर्टाइज में सलमान को नहीं, क्योंकि उसकी शादी नहीं हुई है, किसको लिया जाएगा? शाहरुख खान को, जो फैमिली वैल्यूज को पोर्ट्रे करेगा। So this is the power of BST. तो आज के लिए इतना ही। आज मैंने आपको इंट्रो दिया, आई होप आपको ये अच्छा लगा हो। इसी तरह के फनी क्लासेस, एंटरटेनिंग वे में मैं आपको पूरा Commerce का ए टू जेड नॉलेज दूंगा। इसके अलावा शेयर मार्केट, क्रिप्टो, आपको Commerce से प्यार हो जाएगा। Literally I will try my best to instil all my experience, whatever I have learned, to impart you all the quality education related to commerce. I hope आपको ये क्लास अच्छा लगा हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you, good night, Rupak sir.